हेलो दोस्तों, tricks for All students में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की इस video में हम generic elective history Delhi through the ages का आज हम एक Question Paper देखेंगे जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों, ये 2019 का Question Paper है, लेकिन बीते तीन सालों से स्टूडेंट्स के लिए ये Question Paper बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा है और सभी Student इस Question Paper को एक बार ज़रूर देखते हैं और बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है सभी को। तो अब यहाँ पे सारी बातों को समझते हैं स्टार्टिंग से। तो आज हम Delhi Through The ages का Question Paper देखने जा रहे हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट Question Paper है ये जेनरिक Elective history का। अब ध्यान से समझिए, 2019 से पहले पहली बात आपका कोई भी जेनरिक Elective का सब्जेक्ट होता ही नहीं था। तो 2019 से ये शुरू हुआ जेनरिक Elective जीई का आपका पेपर या सब्जेक्ट शुरू किया गया और फिर Delhi Through The ages भी एक सब्जेक्ट था। तो 2019 का स्टार्टिंग का ये सबसे पहला Question Paper है जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे इसके क्वेश्चंस को देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसके। पहले ही चार ही क्वेश्चन करने होते थे, अब पता नहीं चार या पांच क्वेश्चन आपको करने पड़ रहे हैं। हालांकि अभी तो पांच क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, नई एजुकेशन पॉलिसी के तहत आपको पांच क्वेश्चन करने के लिए दिए जा रहे हैं सभी को, लेकिन पहले अभी चार क्वेश्चन दिए जा रहे थे। अभी आप ये मत सोचना कि ये नई एजुकेशन पॉलिसी लागू हो गई तो ये Question Paper आपके लिए उपयोगी नहीं है। उपयोगी है, इसलिए video बनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट Question Paper आप इसे कह सकते हो, ठीक है। तो चार ही क्वेश्चन करने थे, लेकिन आप यहाँ पे क्वेश्चन को देखिए। तो यहाँ आप क्वेश्चन देख सकते हैं। जो पहला क्वेश्चन है वो है कि इंद्रप्रस्थ के लिए साहित्यिक और पुरातात्विक प्रमाण का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। यहाँ पर कहा गया है कि जो इंद्रप्रस्थ है उसका, उस मतलब उसके बारे में उसका, उसका जो इतिहास है उसको जानने के लिए जो हम साहित्य और पुरातात्विक जो पुरानी चीज़ें हैं उसका जो प्रमाण है उसके बारे में बताइए। मतलब इंद्रप्रस्थ के बारे में हम जो कुछ भी जानते हैं वो कहाँ से जानते हैं, उसके सोर्स कहाँ हैं, स्रोत कौन-कौन से हैं, कौन-कौन से प्रमाण हमें इंद्रप्रस्थ के बारे में बताते हैं, इसके बारे में बताइए। आलोचनात्मक मतलब समझ लो, आलोचनात्मक मतलब होता है सब कुछ बताओ, अच्छाई बुराई सब। आलोचनात्मक मतलब आलोचना करना नहीं होता, आलोचनात्मक मतलब होता है सही और गलत दोनों चीज़ें बताओ। एक कई लोग इसे आलोचना समझ लेते हैं, आलोचना इसे नहीं कहते, इसे आलोचनात्मक कहते हैं, मतलब सही गलत दोनों बताओ। तो पहला क्वेश्चन ये था। पहले ही क्वेश्चन में यहाँ पर अथवा कर कर दिया गया है, अथवा कर कर दिया गया है, जिसमें कहा गया लाल कोट और किला राय पिथौरा में बंदोबस्त और किलेबंदी के प्रतिरूप की जांच कीजिए। जब हम बात करेंगे किले लाल कोट क्या था या जो किला राय पिथौरा था वो क्या था, तो उसके हिसाब से यहाँ पे ये क्वेश्चन करना था। जब आप वीडियोस देखेंगे तो सारी चीज़ें समझ लेंगे, बस अभी आप हल्का सा क्वेश्चंस को देखिए। एक चीज़ और यहाँ पे समझाऊंगा, जो ये पहला क्वेश्चन है इसमें आप देख रहे हैं और करके आया है। और का मतलब होता है या तो आप इसको कर लो या तो इसको कर लो, दो ऑप्शन आपको आपके पास हैं, एक क्वेश्चन में दो ऑप्शन हैं आपके पास, तो बहुत ईजी था बच्चों के लिए।
अभी ज़्यादा समझाऊंगा नहीं क्वेश्चन, मैं अभी डायरेक्टली रीड कर रहा हूँ, इंपॉर्टेंट है, बस आप क्वेश्चन देखिए। तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दी की दिल्ली के नगर परिदृश्य में महत्वपूर्ण बदलावों और परिवर्तनों की व्याख्या कीजिए। जो परिवर्तन वगैरह हो तो उसकी व्याख्या करनी थी यहाँ पर। अब यहाँ पे जो थर्ड क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए, आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिए गए जिसमें से आपको एक कोई करना था, किसी एक पर आपको संक्षिप्त में निबंध लिखना था, मतलब निबंध आपको लिखना था। जैसे कि यहाँ पर दिया गया है ग्यासपुरी, ग्यासपुर किलोखरी, ये एक शहर था दिल्ली का, तो इसके ऊपर या फिर सीरी, सीरी के ऊपर या तो या फिर तुगलकाबाद के ऊपर। देखिए इन सभी में से एक ऑप्शन आपको चूज़ करना था और उसी के ऊपर इसमें आपको लिखना था। जहाँपनाह और फिरोजाबाद, ये पांच आपको शहर दिए गए थे जिसपे आपको इस क्वेश्चन में एक पर लिखना है। फोर्थ क्वेश्चन अगर हम देखें तो ये कहता है कि दिल्ली एक पुना में जामी मस्जिद की वास्तुकला में दर्शाए गए अर्थों का विश्लेषण कीजिए। जब आप वीडियोस देखेंगे, मतलब जब आप पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा ये क्वेश्चन कहाँ से आया है। पांचवा जो क्वेश्चन है वो कहता है कि शाहजहानाबाद की योजना और संरचना किन तरीकों से मुगलों की शाही विचारधारा को दर्शाती है। जो शाहजहानाबाद था, जो लाल किला है, जो चांदनी चौक का एरिया है, पूरा जो डिज़ाइन किया गया था मुगल बादशाह के द्वारा, मुगल बादशाह जो शाहजहां थे उस टाइम पर जो शाहजहानाबाद शहर बसाया गया था, ये किस तरह से मुगलों की शाही विचारधारा को, एक राजाई विचारधारा को दर्शाती है, ये बताइए आप। पांचवा क्वेश्चन ये था। अब इसी में अथवा करके भी दिया है। अथवा का मतलब याद रखना, दो ऑप्शन है तो दो में से आपको एक करना होता है। तो अथवा यहाँ पर दिया गया है पांचवें में अथवा है कि किसी एक किला ए मुबारक की स्थापत्य योजना में दीवान ए आम के महत्व पर चर्चा कीजिए। काफ़ी हार्ड क्वेश्चन है। अठारहवीं शताब्दी की दिल्ली में राजनीतिक और सामाजिक सांस्कृतिक धाराओं का मूल्यांकन करें जो मुगल साम्राज्य के पतन के विचार को संशोधित करता करती है। बस आपको यहाँ पे क्वेश्चंस को देखना है, इसीलिए कर रहा हूँ, यहाँ पे बता रहा हूँ मैं आपको। अब यहीं पे अथवा में दिया गया है अठारहवीं शताब्दी में दिल्ली की भाषा और साहित्यिक संस्कृति में बदलाव की रूपरेखा समझाइए। ये आपकी सिलेबस में आज भी मैच कर रहा है। सातवां क्वेश्चन देखें तो प्रारंभिक आधुनिक दिल्ली का अध्ययन हमें इसके अतीत को समझने में कैसे मदद करता है, इसके बारे में हमें यहाँ पे बताना था। और जो आठवां क्वेश्चन था इसमें आपको चार ऑप्शन दिए गए थे और चार में से आपको दो ऑप्शन पर कुछ करना था, जैसे कि भौरगढ़, दिल्ली में सूफी मत, चांदनी चौक और जाफर जटवली, इनमें से दो ऑप्शन पर आपको निबंध लिखना था। अब ये आठवां क्वेश्चन की जगह दसवां क्वेश्चन आता है जिसमें आपको दो ऑप्शन चूज़ करने पड़ते हैं। सिंपल सी बात जो मैं यहाँ पे समझाना चाहता था वो ये है दोस्तों कि अभी बस आपको ये पुराना Question Paper था, इसको आपको देखना था। जो भी क्वेश्चन है इसके मैं आगे की वीडियोस में आपको समझाऊंगा कि आपको किस क्वेश्चन में क्या लिखना है, क्योंकि अभी और भी Question Paper हैं उनको मैं आपको शो करूंगा। एक चीज़ याद रखना, ये जो Question Paper है इसमें आप एक चीज़ गौर करोगे, इसमें क्वेश्चन बहुत सारे दिए गए हैं और आपको सिर्फ कितना करना है, चार क्वेश्चन करने हैं, सिर्फ चार। आप खुद सोचिए जो क्वेश्चन नंबर वन है इसी में दो ऑप्शन दिए गए हैं, आपको दो में से आपको एक कोई एक चूज़ कर लेना है। अगर आपका मन नहीं करता तो आप एक भी चूज़ मत करो, आप कोई दूसरा कर सकते हो। तो क्वेश्चन एक में ही दो ऑप्शन दिए गए हैं, क्वेश्चन दो में नहीं दिया गया, लेकिन क्वेश्चन थ्री में आप देखिए इतने सारे शहरों में से आपको बस एक शहर पर लिखना था। क्वेश्चन और क्वेश्चन मतलब पाँच में देखिए आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं। कहने का मतलब क्या है कि आपको टोटल चार ही क्वेश्चन करने थे और चार में ही से आपको कई सारे क्वेश्चन दिए गए हैं। आठ से भी ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिखाई दिए जाते हैं। उम्मीद करता हूँ सारी बातें यहाँ पे आपको समझ में आई होंगी और आगे की वीडियोस आप ज़रूर देखेंगे, तभी जाके आपकी सारी चीज़ें सॉल्व होंगी। Playlist पूरी की पूरी डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप प्लीज़ उसको देख लेना ताकि सारी बातें आपको समझ में आए, सारी वीडियोज़ इंपॉर्टेंट है। उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आपको अच्छी लगी हों। अगर video पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, video को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.